russia विश्व का सबसे बड़ा देश है। इसकी फेमस होने की कई वजह है। साइबेरिया का जंगल, दुनिया में सबसे ज्यादा न्यूक्लियर हथियार, बहुत ज्यादा ठंडक और सिग्मा पुतिन जैसे प्रेसिडेंट। वैसे पुतिन ही नहीं, पूरा का पूरा russia ही लैंड ऑफ सिग्मा है। और यहां बहुत से अमीर माफिया है जो एक से बढ़कर एक cars के काफिले से चलना पसंद करते हैं। वैसे तो दुनिया के हर देश में माफिया लोग रहते हैं और अपने माफिया स्वैग का शौक करते रहते हैं, पर रशियन माफियाज की बात करें तो इनका स्वैग नेक्स्ट लेवल है। आज हम russian mafia के बीच पॉपुलर टॉप 10 बेहद शानदार mafia cars के बारे में बताएंगे। नंबर 10, लाडा नीवा। लाडा नीवा नाम शायद पहली बार सुना होगा। दुनिया की पहली सीरीज प्रोडक्शन वाली 4x4 off roading SUV थी। इसे 1927 में सोवियत यूनियन ने बनाना स्टार्ट किया था। तब से लेकर आज तक देखने में काफी गैंगस्टर लुक देती है। ये जब से लॉन्च हुई है तब से russia में काफी पॉपुलर रही है, पर russia के अलावा भी बहुत सारे देशों में इसे एक्सपोर्ट किया जाता है। इसे russia के लोग कुछ इस तरह मॉडिफाई करके भी चलाते हैं, केवल माफिया के लिए नहीं, इसे एम्बुलेंस के तौर पर भी इसका यूज किया जाता है। ये गाड़ी काफी पावरफुल है, इसका अंदाजा हम इस बात से भी लगा सकते हैं व्लादिमीर पुतिन भी इसके ऑनर है। नंबर 9, लेक्सस LX 570। हमारे देश में फॉर्च्यूनर काफी ज्यादा फेमस है और उसे भी अपने माफिया लुक्स की वजह से जाना जाता है। फॉर्च्यूनर की ही करीबी रिश्तेदार कह सकते हैं आप लेक्सस X570, क्योंकि लेक्सस टोयोटा की ही सब ब्रांड है जो लग्जरी सेगमेंट की एसयूवी को सेल करता है। लेक्सस की X570 Russian mafias के बीच काफी ज्यादा पॉपुलर है, क्योंकि बाहर से इसका लुक जितना किलर है, अंदर से इसका इंजन भी इतना ही पावरफुल है। इसका 1.5 लीटर इंजन इसे काफी ज्यादा पावरफुल बनाता है, लेकिन पावरफुल होने के साथ साथ ये अंदर से काफी ज्यादा लग्जरियस भी है। लेक्सस LX 570 russia ही नहीं, हमारे देश इंडिया में भी अवेलेबल है, पर इस शानदार शब्द की कीमत इंडिया में 2 करोड़ 33 लाख रुपयों के बराबर है। नंबर 8, पोर्श केन। दोस्तों, रशियन माफियाज के बीच पॉपुलर पोर्श KN बेहद लग्जरी पावरफुल एसयूवी है। पोर्श भी जर्मन कंपनी है और 2002 से KN को बना रही है। ये पोर्श की पहली ऑफ रोडिंग कार थी और इनकी पहली कार थी जिसमें 4 डोर्स थे, वरना ये ज्यादातर सुपर कार ही बनाते हैं जिनमें 2 डोर्स ही होते हैं। लेकिन इनकी ये SUV luxury powerful off roader और सुपर कार वाली फीलिंग एक साथ देती है, इसीलिए russia के पावरफुल लोग इसे खरीदते हैं। ये आपको इंडिया में 1 करोड़ 20 लाख रुपयों के करीब मिल जाएगी। इसमें 3 और 4 लीटर इंजन के ऑप्शन अवेलेबल है।
Number 7, Land Cruiser. Russia mafias के बीच उनकी पॉपुलर कार बड़े बड़े काफिलों में russia के शहरों में आपको देखने को मिलेगी। उन्हीं में से एक है लैंड क्रूजर। वैसे तो लैंड क्रूजर ऐसी कार ही है जो russia ही नहीं पूरी दुनिया के ऑफ रोडिंग के शौकीन और माफियाज के बीच काफी पॉपुलर है। इस एसयूवी को असली एसयूवी माना जाता है क्योंकि russia की बर्फीली रोड हो या मिडल ईस्ट का रेगिस्तान, ये जिस तरह हाईवेज पर दौड़ती है वैसे ही इन जगहों पर दौड़ सकती है। ये दुनिया की सबसे पॉपुलर एसयूवी में से एक है। इसके 1 करोड़ से भी ज्यादा यूनिट्स अब तक टोयोटा सेल कर चुका है। 1950 में पहली बार इसे टोयोटा ने इसे लॉन्च किया था। तब से लेकर आज तक इसमें काफी सारे चेंजेस किए गए और तरह तरह के मॉडल को लॉन्च किया गया। पर इसकी एक चीज पहचान बनी रही है और वो है जिसकी पावर और ऑफ रोडिंग कैपेबिलिटी। इसका टेस्ट टोयोटा ऑस्ट्रेलिया के ऐसे रेगिस्तान इलाके में करता है जिसे दुनिया सबसे कठिन एनवायरनमेंट में से एक माना जाता है। यहाँ का टेम्परेचर बहुत ज्यादा होता है और यहाँ पर चलना बहुत ज्यादा प्रॉब्लम वाला होता है। Number 6, Range Rover. दोस्तों, लैंड रोवर की रेंज रोवर 1970 में लॉन्च की गई थी और इसे भी दुनिया की मोस्ट पॉपुलर लग्जरी सेगमेंट की एसयूवी में से एक मानी जाती है। इसका ब्लैक कलर इतना खतरनाक माफिया लुक देता है कि इसे भी रशियन माफियाओं ने अपने लिस्ट में शामिल किया हुआ है। यूं तो इसके कई मॉडल लॉन्च हो चुके हैं, लेकिन इसका लेटेस्ट मॉडल जो इसी साल 2022 में लॉन्च हुआ है, इसकी इंडिया में कीमत 2 करोड़ 70 लाख रुपयों से स्टार्ट है और 4 करोड़ तक है। Number 5, Audi A8। दोस्तों, रशियन माफिया की क्वालिटी है वो ये कार से ही चलते हैं। इनके केले में गाड़ियां तो बहुत होती है, एक या ज्यादा से ज्यादा दो मॉडल्स की होती है, उन सब का कलर भी एक ही होता है। दुनिया भर में गाड़ियों के सेम कलर के काफिले बनने की इंस्पिरेशन कहीं ना कहीं russian mafia से ही ली गई है। ज्यादातर तो ये लोग एसयूवी को ही प्रीफर करते हैं, पर जब इसका शौक सेडान का हो तो वो सेडान भी बेहद शानदार होनी चाहिए। और इसी तरीके की शानदार कार बनाता है luxury car brand Audi. Audi की A8 इनके टॉप मॉडल्स में से एक है। इंडिया में इसकी कीमत 1.5 करोड़ से शुरू होती है, पर रशियन माफियाओं के काफिलों में ये दर्जनों की तादाद में होती है। Number 4, Mercedes Benz S class. ये दुनिया की सबसे पावरफुल कार है। पावरफुल इसलिए नहीं कि इसका इंजन बहुत ज्यादा पावरफुल है, बल्कि इसलिए क्योंकि इसमें जो लोग बैठे होते हैं वो दुनिया के बेहद पावरफुल लोग होते हैं। इसीलिए इसे शाही सवारी भी कहा जाता है, क्योंकि चाहे हमारे देश के प्राइम मिनिस्टर हो या दुनिया के बहुत से देशों के लीडर्स, इस कार से ही चलना पसंद करते हैं। बहुत ज्यादा सेफ और बहुत ज्यादा लग्जरी के साथ ही बहुत ज्यादा शानदार लुक होने की वजह से इसे ही वर्ल्ड लीडर की कार के तौर पर चुना जाता है। इंडिया में यूं तो इसकी कीमत 1 करोड़ 80 लाख से शुरू है, लेकिन जिस कार से प्राइम मिनिस्टर चलते हैं उसकी कीमत 10 करोड़ से भी ज्यादा है, क्योंकि इसमें बुलेट प्रूफ से लेकर बहुत सारी टेक्नोलॉजीज को लगाया जाता है। वर्ल्ड लीडर और पावरफुल लोगों के अलावा इसे russian mafia भी इसे चलाना पसंद करते हैं, क्योंकि ये देखने में काफी शानदार लगती है। Number 3, BMW M5। BMW M5 BMW की फ्लैगशिप कार्स में से एक है। इसमें पावर की इंतहा होती है, 2 करोड़ रुपए से इसकी स्टार्टिंग होती है। इस BMW में 4.4 लीटर V8 by turbo engine लगा होता है। ये सुपर कार नहीं है और सेडान भी नहीं, बल्कि ये एक स्पोर्ट्स सेडान है, यानी कि आप कह सकते हैं सुपर और स्पोर्ट्स कार और सेडान का मिक्सर। इसमें आपको सुपर कार जैसी ताकत और स्पीड मिलती है, वहीं सेडान जैसी आराम मिलती है और इसीलिए पावरफुल लोगों की लिस्ट में आती है। रशियन माफियाज तो इससे russia के शहरों में ड्रिफ्टिंग करते हुए दिख सकते हैं। Number 2, Rolls Royce. Rolls Royce का तो कहना ही क्या, अपने आप में इन सब कार से काफी अलग है। स्टाइल में तो ये बेहद यूनिक है। ये इतनी शानदार होती है कि चाहे अमीर बिजनेसमैन हो, सेलिब्रिटी हो, वर्ल्ड लीडर हो या फिर पावरफुल माफिया, हर कोई तो एक बार rolls royce को खरीदना चाहता ही है। ब्लैक कलर की rolls royce फैंटम दूर से ही देखने पर पता चल जाता है कि इसके अंदर कोई बेहद ही पावरफुल इंसान ही बैठा होगा। russian mafia इसीलिए rolls royce को अपने काफिले में शामिल करना पसंद करते हैं। rolls royce के बारे में आपको और भी जानना हो तो आप हमारी पूरी की पूरी प्लेलिस्ट देख सकते हैं। Number 1, G class. Mercedes G class या g wagon ये दुनिया की सबसे पावरफुल और लग्जरी SUV मानी जाती है। इसे दुनिया भर में गैंगस्टर ऑफ माफिया वाइब्स के लिए खरीदा जाता है, पर यह पहचान पहले नहीं मिली थी। mercedes ने तो इसे ऑफ रोड व्हीकल के तौर पर ही लॉन्च किया था, पर रशियन माफियाज ने यह करोड़ों की कार अपने काफिले में इस स्टाइल से शामिल की, मानो कोई साइकिल हो, मतलब एक दो नहीं दर्जनों की तादाद में, और इन्हें यह कार काफी ज्यादा पसंद आ गई, इसीलिए इसे रशियन माफियाज की कार माना जाने लगा और अब दुनिया भर में लोग इसे पावरफुल वाइब्स के लिए खरीदते हैं। mercedes ने इसका नाम जी क्लास रखा है, मगर इसमें जी का मतलब दूसरा है, लेकिन टॉप गैंगस्टर वाला लुक भी कहीं ना कहीं इसके जी वाले नाम को रिप्रेजेंट कर देता है। इसमें 416 हॉर्स पावर्स का ट्विन टर्बो V8 engine लगा हुआ है और ये ऑल व्हील ड्राइव ऑप्शन के साथ आती है, इसीलिए इसे ऑफ रोडिंग में इसे काफी खास माना जाता है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको कौन सी कार सबसे ज्यादा पसंद आई हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएगा। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करेगा, शेयर करेगा और ऐसे ही और भी अमेजिंग वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।